बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, welcome to Smiley Food और मैं हूं नाहिद। आज हम बनाएंगे Gujarati Recipe उबाडियुं। सर्दियों की सीज़न में गुजरात में जगह-जगह इसके स्टॉल लगते हैं। शाम पड़ते ही इस टेस्टी उबाडियों को खाने के लिए भीड़ जमा हो जाती है। आज मैं आपको बिल्कुल बाज़ार जैसा टेस्ट वाला उबाडिયું घर पर आसानी से किस तरह बनता है, स्टेप बाय स्टेप इसकी प्रोसेस बताऊंगी। तो चलिए गुजरात के ऊंधियों से डिफरेंट इस उबाडियों को किस तरह बनाती हूँ देख लेते हैं।
उबाडियुं बनाने के लिए यहाँ पर मैंने 300 ग्राम सूरती पापड़ी ली हूँ। तो ये इस तरह से छोटी वाली जो पापड़ी आती है ना, छोटे दाने वाली, तो इसे सूरती पापड़ी कहते हैं। तो ये हर जगह पर मिलती है आजकल तो। तो आपके पास अगर ये सूरती पापड़ी ना हो छोटे दाने वाली, तो आप जो बड़ी पापड़ी आती है ना, तो वो भी ले सकते हो। तो देखिए बाज़ार में तो वो उबाडियुं बनाते हैं ना, तो अक्खी पापड़ी ले लेते हैं, लेकिन क्या होता है कि कभी-कभी ख़राब हो अंदर से तो हमें पता नहीं चलता है। इसीलिए मैंने सूरती पापड़ी को इस तरह से छिलका निकाल कर इसमें से दाने निकाल लिए, ताकि हमें पता चले कि इसमें साफ़ है कि ख़राब है। तो इस बात का अच्छे से ध्यान रख लेना है। तो ये छिलके के साथ मैंने सूरती पापड़ी ले ली हूँ, इसके दाने और छिलके दोनों लिए जाते हैं। तो चलिए सबसे पहले एक बड़े बर्तन में से डाल देते हैं हम। तो इस तरह का एक बड़ा बर्तन ले ली हूँ मैंने, ताकि मसाले हम इसमें डालें तो सभी पर अच्छी तरह से लग जाए। यहाँ पर मैंने 250 ग्राम तुअर दाना ली हूँ, जो हरी तुअर की फली आती है ना, उसमें से दाने निकलते हैं, तो ये ली हूँ। तो सीज़न है इसीलिए ये दाने ले ली हूँ मैंने। अगर आपके पास नहीं है तो कोई बात नहीं, इसके बिना भी आप बना सकते हो। और ये क्वांटिटी आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हो इसकी। तीन यहाँ पर शकरकंद ली हूँ, तो इसे गुजरात में सकरिया भी बोलते हैं। तो इसे मैंने अच्छी तरह से धोकर ले ली और बीच में से टुकड़े कर लिए हैं। 200 ग्राम रतालू लिया है, इसे बड़े टुकड़े में काट लिया और छिलके के साथ ही लेना है सभी चीज़ें, क्योंकि छिलकों के साथ बहुत अच्छा टेस्ट आता है। तो देखिए इस तरह से बड़ा एक रतालू था तो उसे बड़े पीस में काट कर ले ली हूँ मैंने। अब इसमें कुछ मसाले डालेंगे, तो एक छोटा चम्मच हल्दी पाउडर लिया है, आधा चम्मच नमक लिया है। हम चटनी में भी नमक डालने वाले हैं, तो नमक यहाँ पर देख कर डालना है। थोड़ी सी हींग डालेंगे, तो हींग ऑप्शनल है, लेकिन इससे टेस्ट और हज़म अच्छी तरह से हो जाता है। एक चम्मच अजवाइन ली है, इससे भी फ्लेवर बहुत ही अच्छा आता है। अब 2 चम्मच इसमें मूंगफली का तेल डालेंगे। आप कोई भी तेल ले सकते हो, लेकिन मूंगफली के तेल से बहुत अच्छी खुशबू आती है। अब इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेते हैं। अजवाइन और सभी चीज़ों का इसमें अच्छा सा फ्लेवर आ जाता है इस तरह से मिक्स करने से।
अब इसमें डालने के लिए हरा पेस्ट बनाना है। तो यहाँ पर आधी गड्डी है हरा धनिया डंडियों के साथ, और ये जो पेस्ट बना रहे हैं वो थोड़ा सा स्पाइसी होता है, इसी में से हम चटनी भी आगे बनाने वाले। तो यहाँ पर सात से आठ हरी मिर्चें ले लिए, तो आप अपने हिसाब से हरी मिर्च को ले सकते हो। आधा इंच अदरक का टुकड़ा है, नमक है टेस्ट के मुताबिक, और जो सीज़न का हरा लहसुन आता है ना, तो ये तीन अक्खी लहसुन की कलियाँ ले लिए मैंने, जो इस तरह से आती है। तो इसके रेशे निकाल लेना है हमें और इसे दरदरा सा पहले पीसना है। पहले हम इसमें डालेंगे और फिर जो बचेगी उससे हम चटनी बनाएंगे पानी डालकर। तो इसका हम दरदरा सा पेस्ट बना लेते हैं। तो यहाँ पर देखिए पानी डाले बिना ही दरदरा सा पेस्ट तैयार कर लिया है। अब ये पेस्ट को हमें आलू और बैंगन के अंदर डालना है, तो इसे साइड में रख लेते हैं। और देखिए यहाँ पर पाँच से छः छोटे साइज़ के आलू लिए, तो छिलके के साथ ही लेना है आलू को। इसे अच्छे से धोकर मैंने बीच में से एक कट लगा लिया है और पाँच से छः छोटे ही बैंगन ले लिए, तो उसकी डंठल तोड़कर देखिए बीच में से एक कट लगाकर चेक कर लेना है कि बैंगन ख़राब तो नहीं है। अब ये जो मसाला हमने तैयार किया है ये इसमें स्टफ़ करना है। तो ये हरा मसाला आलू के अंदर भर देते हैं इस तरह से और इसमें डाल देंगे। इसी तरह से सारे आलू और बैंगन के अंदर ये मसाला भर देते हैं हम। आलू के अंदर भी बहुत अच्छा टेस्ट आ जाता है ये मसाले का। सभी बैंगन और आलू के अंदर मैंने मसाला डालकर इसमें डाल दी हूँ। अब दो चम्मच और पेस्ट हम इसमें डाल देंगे ताकि पापड़ी के अंदर भी अच्छा सा फ्लेवर आ जाए। तो ये दो चम्मच डाल दी मैंने, इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और ये जो बाकी का बचा पेस्ट है ना, इसमें थोड़ा सा पानी डालकर इसकी चटनी बना लेंगे जो ऊपर से खाई जाती है। तो अभी ये पेस्ट डालकर मैं इसे अच्छे से मिक्स कर लेती हूँ। माशाल्लाह अभी से खुशबू बहुत ही अच्छी लग रही है। देखिए अब उबाड़ियों को स्टीम करने के लिए ट्रेडिशनल तरीके से इस तरह से मटके में लकड़ियों के ऊपर रखकर स्टीम किया जाता है, या फिर आपके पास इस तरह से कोई हांडी हो ना, तो हांडी में अभी आप इसे स्टीम कर सकते हो। लेकिन सभी के पास इस तरह से हांडी या मटकी नहीं होती है, तो आज मैं आसान तरीका बताती हूँ उबाड़ियों को स्टीम करने का। तो इस तरह से स्टीमर का एक डब्बा ले लिया है, उसमें हम सिल्वर फॉइल रखेंगे। तो ये मॉल वगैरह में आसानी से मिल जाता है। तो इस तरह से सिल्वर फॉइल लगाना ज़रूरी है ताकि जो भी हमने मसाले लगाए वो स्टीमर में से बाहर ना निकले। अगर आपके पास सिल्वर फॉइल ना हो तो कोई भी बर्तन में आप इसे रख सकते हो ताकि अच्छे से स्टीम हो जाए। तो सभी सब्जियों को डाल देते हैं हम।
इसे फैला देंगे हम और ये जो सिल्वर फॉइल है इससे ही पैक कर देना है हमें। तो ये डी मार्ट मॉल वगैरह में आसानी से मिल जाता है सिल्वर फॉइल। ये देखिए इस तरह से मैंने पैक कर दिया है। चलिए इसे स्टीम कर लेते हैं। तो स्टीमर के डब्बे में तीन गिलास पानी अच्छी तरह से गर्म कर लिया है। उसमें थोड़ा सा हम नींबू डाल देंगे, नींबू का छिलका, ताकि डब्बा हमारा काला ना पड़े। अब ये रख देंगे हम डब्बा और इसे ढककर हमें मीडियम फ्लेम पर पाँच मिनट और फिर तीस मिनट के लिए बिल्कुल धीमी आंच पर स्टीम करने के लिए रख देना है। देखिए हमने जो हरा धनिया, हरा लहसुन और हरी मिर्च डालकर दरदरा पेस्ट बनाया था ना, तो ये बचा हुआ जो पेस्ट था उससे हमने थोड़ा पानी डालकर चटनी बना ली है। इसे उबाड़ियों के ऊपर डालकर खाते हैं। तो इसे निकाल लेती हूँ मैं एक कटोरी में। तो उबाड़ियों के ऊपर डाल के खाने वाली ये green chutney हमारी तैयार है। अब इसे साइड में रख देंगे और कोठे की चटनी बना लेते हैं। कोठे की चटनी बनाने के लिए देखिए एक पक्का एक कोठा ले लेना है इस तरह से, उसकी चटनी अच्छी बनती है। तो यहाँ पर एक कोठे में से सारा उसका मावा निकाल लिया है। नमक लिया है टेस्ट के मुताबिक, एक चम्मच है लाल मिर्च पाउडर, एक चम्मच है ज़ीरा और यहाँ पर हमने गुड़ लिया है दो से तीन चम्मच। तो ये ऑप्शनल चटनी है, अगर आप बनाना चाहते तो बना सकते हो, वरना स्किप भी कर सकते हो। तो जो स्टॉल लगते हैं ना उबाड़ियों के, तो वहाँ पर कई जगह पर ये कोठे की चटनी भी बनाई जाती है। तो इसमें थोड़ा पानी डालकर हमें चटनी पीस लेना है। दो से तीन चम्मच पानी डालकर कोठे की चटनी भी बना ली है, इसे भी निकाल लेते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह ये चटनी में से बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही है। और ये देखिए इस तरह की ये चटनी हमारी तैयार होती है। मिक्सर जार में थोड़ा सा पानी डालकर सभी चटनी को निकाल लेती हूँ मैं। देखिए कोठे की चटनी भी तैयार है हमारी। तो ये दोनों चटनियाँ उबाड़ियों के ऊपर डालकर खाई जाती है। आप चाहे तो ये कोठे की चटनी के बिना भी खा सकते हो। ये green chutney भी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। और अगर फिर भी आपको खट्टा मीठा खाना है और आपके पास ये कोठा नहीं है तो आप गुड़ और इमली की खट्टी मीठी चटनी भी बनाकर खा सकते हो इसके साथ। यहाँ पर उबाड़ियों को स्टीम होते हुए पैंतीस मिनट हो गए हैं। तो बिल्कुल धीमी आंच पर मैंने इसे स्टीम करने रखी थी। अब मैं गैस बंद कर देती हूँ और इसे चेक कर लेते हैं हम। अब मैं आपके सामने खोल के चेक भी करा देती हूँ कि जो भी सब्जियाँ हमने डाली थी वो अच्छी तरह से स्टीम हुई है कि नहीं। पहले तो खुशबू बहुत ही बढ़िया आ रही है इसमें से। हमने जो अजवान और जो भी मसाले पीस कर डाले थे ना, तो उससे बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। तो ये तुअर का दाना और जो हमने सुरती पापड़ी डाली थी उसे चेक करा देती हूँ। ये देखिए बहुत अच्छी तरह से गल चुकी है।
ये देखिए, अब जो हमने शकरकंद डाला था उसे भी चेक करा देती हूँ। तो ये देख सकते हो आप कि कितनी अच्छी तरह से गल चुका है। तो आपके पास अगर मटकी ना हो तो भी आप इस तरह से स्टीमर में इसे स्टीम करके पका सकते हो और बिल्कुल टेस्ट भी वैसा ही आएगा। और देख सकते हो कि बहुत अच्छे से ये स्टीम हो चुका है। अब स्मोकी फ्लेवर देने के लिए एक कोयले को सिलगा लिया है और इसमें रख देंगे और ऊपर से थोड़ा सा तेल डाल देंगे और फ़ौरन ही इसे ढक्कन से ढक देना है ताकि जिस तरह से चूल्हे पर पकता है ना तो उसी तरह का स्मोकी फ्लेवर आए इसमें। तो यहाँ पर चार से पाँच मिनट हो गए हैं। माशाल्लाह स्मोकी फ्लेवर की बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही है। तो ये कोयला निकाल लेंगे हम और गर्मा गर्म ये उबाड़ियों को किस तरह से डिश आउट करते हैं, किस तरह से इसे सर्व किया जाता है और किस तरह से इसे खाया जाता है, तो चलिए वो भी दिखा देती हूँ। तो यहाँ पर जलेबी भी ले ली है। उबाडियुं के साथ जलेबी का फ्लेवर भी बहुत अच्छा लगता है। अगर आपके पास हो तो आप वो भी सर्विंग के टाइम पर रख सकते हो। तो यहाँ सकरिया ले लिया है। देखिए कितनी अच्छी तरह से स्टीम हो चुका है ये। जो हमने रतालू लिया था वो रतालू भी ले लेते। तो इस तरह से उबाडियों के स्टॉल जगह जगह हमारे बड़ौदा शहर में भी लगे हुए हैं। तो इस तरह से स्टीम करके इसे सर्व किया जाता है। ये बैंगन ले लिया है और एक आलू भी ले लेते हैं। थोड़ी सी सुरती पापड़ी और जो हमने हरी तुअर दाना की फली ली थी ना, उसके दाने ले लेंगे। तो जो उसके छिलके होते हैं उसमें बहुत अच्छी मिठास आ जाती है और उबलने की वजह से ये बहुत ही अच्छी लगती है खाने में। थोड़ा डिफरेंट तरीके से इसे सर्व किया जाता है, लेकिन जब एक बार इसे बन जाता है तो खाने में बहुत ही अच्छा लगता है। अब आलू का छिलका निकाल लेंगे। हमने आलू के अंदर जो हरे मसाले का स्टफिंग भरा था ना, तो उससे आलू में बहुत अच्छा टेस्ट आ जाता है अंदर तक। थोड़े नमकीन, थोड़े स्पाइसी और देखिए थोड़ा सा ही मसाले में तेल लगाया था उतना ही, और स्टीम करने के बाद तो स्वाद दुगना हो जाता है इसका। ये देखिए हरे मसाले का पेस्ट अंदर से खाने में बहुत ही अच्छा लगेगा। अब रतालू का भी छिलका निकाल लेते हैं। ये भी कितनी अच्छी तरह से बॉयल हो चुका है। देखिए बिना चूल्हे पे हमने इसे स्टीम किया है, आपने देखा है स्टीमर में ही आसानी से हो गया है। और जिस तरह से हमने इसमें कोयले की स्मोकिंग फ्लेवर दी है ना, उससे बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है। तो ये सकरिए का भी छिलका निकाल लेते हैं। छिलके के साथ सभी चीज़ें ली थी ना हमने, तो उसकी वजह से ही बहुत अच्छा फ्लेवर आता है। ये देखिए माशाल्लाह कितना अच्छा स्टीम हो चुका है।
तो इस तरह से सभी चीज़ों को चूरा करके फिर इस पर थोड़ी सी हमने जो चटनियाँ बनाई है ना, वो चटनियाँ डालते हैं, थोड़ी सेव डालते हैं और फिर इसे खाया जाता है। देखिए बैंगन भी अच्छे से गल चुका है। बैंगन के अंदर भी हमने मसाला भरा था तो उसमें भी काफ़ी अच्छा टेस्ट आ जाता है। ये रतालू को भी इस तरह से मैश कर लेते हैं। तो जो लोग गुजरात में रहते हैं उन्हें तो पता ही होगा तो कि उबाडियों को किस तरह से खाया जाता है और कितना ज़्यादा टेस्टी होता है ये। लेकिन जो गुजरात के बाहर रहते हैं शायद ही उन्हें पता होगा। तो इस तरह से सर्दियों के सीज़न में आप सभी सब्जियों से इसे बना सकते हो, क्योंकि तुअर दाना भी है, बहुत अच्छा मिलता है, रतालू और जो हमने सकरिया लिया है और सुरती पापड़ी ली है वो सभी जगह मिलती है। तो सभी चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स कर दिया है, इसमें पापड़ी भी मिला लेंगे। अब इस पर हरा धनिया, हरा लहसुन, हरी मिर्च की जो चटनी बनाई थी ना, तो वो डालेंगे। तो टेस्ट के हिसाब से आप डाल सकते हो। अब कोठे की चटनी डालेंगे जो गुड़ और कोठे से हमने बनाई थी, तो ये चटनी में भी काफ़ी ज़्यादा फ्लेवर होता है। ये भी आप अपने टेस्ट के हिसाब से डाल दीजिए। अब इस पर बारीक बेसन की सेव डालेंगे।
Winter Special उबाडियुं बनकर तैयार है। बाज़ार जैसा टेस्टी स्मोकी फ्लेवर वाला उबाडियुं बहुत ही आसानी से घर पर बनता है। अगर आपको आज की मेरी रेसिपी पसंद आई हो तो मेरे Video को Like और ज़्यादा से ज़्यादा Share कीजिएगा। Channel को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कर दीजिएगा। अपना बहुत सारा ख्याल रखें, दुआ में मुझे याद रखें। फिर मिलते हैं इंशाल्लाह एक नई रेसिपी के साथ। अल्लाह हाफिज़।